Hello, welcome to Chinmayi cakes and classes. आज हम यूज़ करेंगे Russian Nozzles और उसी के साथ हम हमेशा वाली अपनी जो व्हिपिंग क्रीम होती है उसके ही साथ हम Russian Nozzles यूज़ करेंगे। कहीं पर भी बटर क्रीम का यूज़ नहीं होगा और उसी के साथ हम बहुत ही कम क्रीम में ये केक बनाएंगे। Russian Nozzle से रिलेटेड इस वीडियो में बहुत सारे ट्रिक्स आपके साथ शेयर की जाएगी ताकि इन फ्यूचर आपको Russian Nozzle से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम ना आए, कोई भी दिक्कत ना आए। चलिए, हमने यहाँ पर स्ट्रॉबेरी स्पॉन्ज बेक करके लिया है। मुझे थोड़ा सा डोम शेप चाहिए था, इसके लिए मैंने यहाँ पर सिक्स इंच के मोल्ड में one cup premix plus three tablespoon premix add किया है ताकि हमारे केक को डोम शेप मिले, क्योंकि जब सरफेस एरिया कम पड़ जाता है तब हमारे बैटर को फूलने में ज़्यादा जगह मिलती नहीं है, तो ये डोम शेप जैसा बनता है। अगर आप वन कप प्रीमिक्स लोगे तो आपका डेफिनेटली फ्लैट बन जाता है। कई बार लोग बोलते हैं कि नहीं हमारा डोम शेप बनता है, लेकिन उसके लिए बहुत सारी चीज़ें ज़िम्मेदार होती हैं, तो हम किसी एक वीडियो में ये बातें भी डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए, हमने नाइफ से दो मार्किंग कर ली, उसके बाद थ्रेड से हमने स्पॉन्ज को कट किया है। यहाँ पर हमें थ्री लेयर्स मिल गई। अब हम आइसिंग स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने फर्स्ट लेयर रख दी, उसके बाद शुगर वाटर या नॉर्मल वाटर से स्पॉन्ज को अच्छी तरह से सोक कर लेंगे। Then whip cream apply कर लेते हैं। पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि मुझे यहाँ पर केक में बहुत कम क्रीम चाहिए, तो इसके लिए हमने आइसिंग भी बहुत ही कम क्रीम से किया है। पहले तो अच्छी तरह से क्रीम स्प्रेड की, then palette knife से फिनिशिंग किया, उसके बाद स्ट्रॉबेरी क्रश यूज़ किया है। अगर स्ट्रॉबेरी का सीज़न है तो आप ओरिजिनल स्ट्रॉबेरी भी चॉप करके यहाँ पर फिलिंग में डाल सकते हो। Then हमने सेकेंड लेयर रख दी, उसके बाद सेम शुगर वाटर या नॉर्मल वाटर से स्पॉन्ज को सोक करेंगे, then icing करेंगे। यहाँ पर मैंने जिस सीक्वेंस से लेयर्स कट की थी उसी सीक्वेंस से लेयर यहाँ पर अरेंज कर रही हूँ, क्योंकि मुझे टॉप का पोर्शन थोड़ा सा डोम शेप चाहिए। आपने यहाँ पर नोटिस किया होगा कि हमने बहुत ही कम क्रीम फिलअप किए हैं हमारे केक में, ताकि हमारा स्पॉन्ज कम क्रीम में बने, क्योंकि कभी-कभी कस्टमर की डिमांड होती है कि हमें कम क्रीम वाला स्पॉन्ज चाहिए। अब हमारे केक की सारी लेयर्स अच्छी तरह से अरेंज हो चुकी है। हमने पैलेट नाइफ से फिनिशिंग किया और उसी के साथ हम इस तरह से ट्रांसपेरेंट स्क्रैपर का यूज़ करते हैं ताकि हमारे केक को अच्छी तरह से एक शेप मिल जाए। हमारे केक की अब दूसरी ट्रिक ये है कि इस बार हम केक को क्रम कोट करेंगे और सिर्फ दस मिनट ही हम फ्रिज में रखेंगे।
केक को हमने लिफ्टर से लिफ्ट कर लिया और उसके बाद हम इस तरह से उसे केक बेस पर रख देंगे। ये एक्रेलिक का केक बेस है। चलिए लिफ्टर हमने निकाल दिया है। अब हम हमारा केक सिर्फ 10 मिनट तक फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद हम केक को फाइनल टच नहीं देंगे, मतलब एक और क्रीम का कोट नहीं देंगे। उसके बदले में हम क्या करेंगे, हमारा नैरो टिप वाला जो स्टार नोज़ल होता है, जो कि हम डॉल केक में डॉल का टॉप बनाने में यूज़ करते हैं, वो वाला नोज़ल हम यहाँ पर बास्केट डिज़ाइन के लिए यूज़ करेंगे। मतलब कोई मैटर नहीं करता कि आपके पास बास्केट नोज़ल नहीं है, फिर भी आप अच्छी तरह से प्यारा वाला क्यूट वाला बास्केट डिज़ाइन बना सकते हो। हमने यहाँ पर हमारे केक को फाइनल कोट इसलिए नहीं दिया क्योंकि यहाँ पर बास्केट डिज़ाइन बनेगा और उसी के साथ हमारे Russian Nozzles यूज़ होंगे, तो ऑलरेडी क्रीम यूज़ होने वाली है। तो यहाँ पर फाइनल टच में जो क्रीम यूज़ होती है वो हम स्किप करेंगे ताकि हमारा केक बहुत कम क्रीम में बने। बास्केट डिज़ाइन बन जाने के बाद हम ये वाला Russian Nozzle यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर हम क्रीम में कलर नहीं यूज़ करेंगे, सिर्फ हम पाइपिंग बैग में red red gel colour use कर रहे हैं और उसी के साथ लेमन येलो ये कलर भी यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर जेल कलर यूज़ कर रहे हैं, ना कि लिक्विड कलर। और क्रीम में कोई भी कलर हम यूज़ नहीं कर रहे, जस्ट हमने ड्रिपिंग करी और इस टेक्निक से हमने थोड़ा सा शेडिंग देना है हमें फ्लावर्स में। तो इस तरह से हमने पाइपिंग बैग में कलर्स फिलअप किए हैं। चलिए अब प्यारे से फ्लावर्स बनाते हैं। पहले तो थोड़ा सा वाइट क्रीम ही निकलेगा, मतलब वाइट वाले फ्लावर्स ही बनेंगे। उसके बाद तीन चार फ्लावर्स बाद शेडिंग आना स्टार्ट होगा। अगर आपको वाइट फ्लावर्स नहीं चाहिए तो थोड़ा सा आपको पहले वाला क्रीम निकाल देना पड़ेगा। देखिए कितने प्यारे फ्लावर्स बनते हैं, कोई कह सकता है क्या कि Russian Nozzle से नहीं बनते फ्लावर्स। एक ट्रिक ये है कि हमने यहाँ पर देखिए Russian Nozzles हमने फिंगर से क्लीन किया है। टिश्यू पेपर आप यूज़ करोगे तो भी इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता, आपको फिंगर से क्लीन करना पड़ता है। आप दो तीन फ्लावर्स बनाओ, फिर फिंगर से क्लीन करो, दो तीन फ्लावर्स बनाओ, then again आप फिंगर से क्लीन करते जाओ तो बहुत ही बढ़िया फ्लावर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। मैंने यहाँ पर प्रॉपर स्ट्रिपिंग क्रीम नहीं यूज़ की है, थोड़ा सा लूज़ क्रीम मैंने यूज़ किया है, क्योंकि जब प्रॉपर स्ट्रिप वाली क्रीम यूज़ करते हो तो डेफिनेटली फ्लावर्स अच्छे बनते हैं, लेकिन उतना शाइन नहीं मिलता। मुझे थोड़ा शाइनी चाहिए था, इसलिए मैंने थोड़ा सॉफ्ट पिक वाली क्रीम यूज़ की है। और यहाँ पर जो फ्लावर्स बन रहे हैं वो मुझे छोटे-छोटे चाहिए। अगर आप बड़े बनाओगे तो क्रीम ज़्यादा यूज़ होगी, इसके लिए थोड़ा सा प्रेस करो, then ऊपर उठाओ, प्रेस करो, ऊपर उठाओ। अगर आपको ज़्यादा बड़े वाले फ्लावर चाहिए तो प्रेस करो, धीरे धीरे ऊपर उठाओ, तो उनकी हाइट बढ़ जाएगी, तो इससे क्रीम भी ज़्यादा लगेगी। लेकिन हम ये क्रीम सॉरी एक केक हम बहुत ही कम क्रीम में बना रहे हैं।
देखिए कितने प्यारे से क्यूट से फ्लावर बन गए हैं। अब हम दूसरा वाला Russian Nozzle यूज़ करके देखते हैं कि ये कैसा रिजल्ट देता है। उसके लिए हमने पिंक क्रीम यूज़ की है। थोड़ा थोड़ा सा गैप हमने रखा था, वहाँ पर हम ये नोज़ल यूज़ कर रहे हैं ताकि आपको समझ में आए कि ये फ्लावर्स दिखते कैसे। Russian Nozzle से फ्लावर्स बहुत ही प्यारे बनते हैं, मुझे इनका लुक बहुत ज़्यादा पसंद है। और अगर आपको इस डिज़ाइन में थोड़ा डार्क शेड चाहिए तो क्या करेंगे, देखिए इस तरह से हमने सनफ्लावर नोज़ल लिया है और हमने पिंक क्रीम इसमें भर ली और बीच बीच में हम इस तरह से डिज़ाइन बनाएंगे तो थोड़ा शेडिंग में डिज़ाइन मिलेगा, बहुत ही प्यारा दिखेगा। अब हम बहुत ही बढ़िया नोज़ल यहाँ पर यूज़ करेंगे, वो है हमारा नूर का 47 नंबर का नोज़ल। पाइपिंग बैग में हमने green and yellow gel colour लिया है, जस्ट ड्रिपिंग करके लिया है। क्रीम में कोई भी कलर फिलअप नहीं किया, जस्ट शेडिंग दिया और उसके बाद वाइट क्रीम हमने पाइपिंग बैग में फिलअप की है। देखिए हमारे पत्तों की डिज़ाइन बहुत ही प्यारी और बहुत ही बढ़िया बन रही है। मैं आपको जूम करके भी दिखाऊंगी ताकि आपको समझ में आए कि ये लीव्स अच्छे बने हैं या नहीं, ये शेडिंग कितनी प्यारी दिखती है और उसी के साथ ये लीफ के जो पीक है वो बहुत ही प्यारे, बहुत ही स्टिप दिखते हैं। जहाँ जहाँ पर आपको गैप्स दिखे वहाँ पर इस तरह के लीफ बनाओ आप, तो हमारा गैप भी कवर होता है और दिखने में भी ये बहुत प्यारा दिखता है। चलिए अब हम क्रीपर्स बनाते हैं। इसके लिए हमने पाइपिंग बैग को एक जस्ट एक छोटा सा कट दिया है, यहाँ पर कोई भी नोज़ल यूज़ नहीं किया है, तो थोड़ा सा हम क्रीपर दिखा रहे हैं ताकि हमारा ये केक बहुत ही सुंदर लगे, बहुत ही प्यारा लगे। और एक बात बताऊं कि अगर आपके पास 47 नंबर नोज़ल नहीं है तब भी आप पाइपिंग बैग को जस्ट वी शेप कट दे सकते हो, उसकी मदद से भी बहुत ही प्यारे लीप आप बना सकते हो। थोड़ा सा हमने यहाँ पर पर्ल्स यूज़ किए हैं, ये बिल्कुल एडिबल है और उसी के साथ हम सिल्वर डस्ट यहाँ पर स्प्रे करेंगे ताकि हमारा केक बहुत ही शाइनी दिखे, उसमें एक रॉयल लुक आए। Then butter paper के ये एडिबल बटरफ्लाइज होते हैं, वो आप दो या तीन यूज़ कर सकते हो। ये आपकी चॉइस है कि आपके केक को आप किस तरह से डेकोरेट करना चाहते हो। ये हमारा हाफ के जी का केक है, लेकिन ये एज़ पर कस्टमर डिमांड बना गया हुआ है, मतलब Russian Nozzles यूज़ करने हैं। ये कस्टमर की डिमांड थी कि Russian Nozzle से डिज़ाइन बनाइए और उसी के साथ उन्हें ये कम क्रीम में केक चाहिए था, मतलब ये कस्टमाइज़ केक है। तो ये कस्टमाइज़ केक हम 400 टू 500 फॉर हाफ के जी आप चार्ज कर सकते हो।
ये केक की प्राइस मैंने सतारा की बताई है क्योंकि मैं सतारा से बिलोंग करती हूँ, लेकिन आप जिस जोनल एरिया से बिलोंग करते हो उसके हिसाब से आप प्राइस को थोड़ा प्लस माइनस कर सकते हो। चलिए अब हमारा केक हम बहुत ही नज़दीक से जूम करके देखेंगे कि हमारा डिज़ाइन कितना प्यारा बना है। आपको यहाँ दिख रहा होगा कि हमारे फ्लावर्स अच्छे बने हैं, उसी के साथ हमारे जो पत्तों की डिज़ाइन थी वो भी बहुत ही प्यारी बनी है। मतलब विदाउट बटर क्रीम हम Russian Nozzle इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारी हमेशा वाली व्हिपिंग क्रीम, इससे अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं हमें Russian Nozzle के। और एक बात बताऊं, मैंने इस केक में सॉफ्ट पीक वाली क्रीम यूज़ की है। डेफिनेटली सिल्वर स्प्रे से हमारे केक में शाइन मिलती है, लेकिन उसी के साथ अगर आपकी क्रीम सॉफ्ट पीक वाली हो तो उससे हमारा केक बहुत ही शाइनी और बहुत ही सुंदर दिखता है। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ये केक कैसा लगा, और उसी के साथ अगर आपको हमारे केक्स पसंद आते हो तो हमारा channel means chinmayi cakes and classes channel ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारे अगले आने वाले वीडियो में हम देखेंगे कि एक केक में हम दस अलग-अलग डिज़ाइंस कैसे सीखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.